दोस्तों, आपने छिपकली को तो कई बार देखा ही होगा। जब छिपकली को कोई नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है तो वो अपने शिकारियों का ध्यान भटकाने के लिए पूंछ को तोड़ देती है और इसकी वजह से शिकारियों का ध्यान भटक जाता है और वो भागने में कामयाब हो जाती है। हालाँकि सिर्फ शिकारियों की वजह से ही छिपकली की पूंछ नहीं टूटती है, कई बार पूंछ के अंदर संक्रमण आदि होने की वजह से भी टूट जाती है। असल में छिपकली की पूंछ टूटने को शुभ अशुभ से भी जोड़कर देखा जाता है। हालाँकि इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, फिर भी दुनिया भर के अंदर इससे जुड़ी मान्यताओं के बारे में हम बात करने वाले हैं। एक बार जब छिपकली की पूंछ कट जाती है तो वह शिकारियों के प्रति अधिक संवेदनशील हो जाती है और उसके बाद वह काफ़ी तेजी से भाग सकती है। आपने देखा भी होगा कि छिपकली जिसकी पूंछ कटी हुई है वो काफ़ी बेहतर तरीके से अपना बचाव करने में सक्षम होती है। ये पूंछ कुछ दिनों बाद अपने आप ही आ जाती है। नंबर वन, छिपकली का पूंछ कटना विजय का प्रतीक। दोस्तों, यदि छिपकली की पूंछ कट जाती है तो इसको शुभ माना जाता है। यदि पूंछ कटने के बाद भी छिपकली जिंदा है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आप जीवन के अंदर खुद को बचाने में कामयाब हो सकते हैं। आपके सामने समस्याएं तो आने ही वाली हैं, मगर उसके बाद भी आपको सफलता मिलेगी और यह आपके लिए एक अच्छा सौदा हो सकता है। नंबर टू, एक नई शुरुआत का संकेत। दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि जिस तरह से छिपकली की पूंछ गिर जाती है और उसके बाद फिर से उसके स्थान पर नई पूंछ आने लग जाती है, तो यह इस बात का संकेत देती है कि अब जीवन के अंदर कोई ना कोई नई शुरुआत हो सकती है और जीवन के अंदर काफ़ी कुछ बदल सकता है। आप जीवन के अंदर पुरानी चीज़ों को छोड़ सकते हैं और नई चीज़ों के साथ आगे बढ़ सकते हैं। नंबर थ्री, पूंछ कटी छिपकली को देखना माना जाता है अशुभ। यदि आप अपने घर के अंदर एक पूंछ कटी छिपकली को देखते हैं तो इसको अशुभ माना जाता है। यह माना जाता है कि जल्दी ही आपके ऊपर शत्रु हावी हो सकते हैं। यदि आप एक मरी हुई पूंछ कटी छिपकली देखते हैं तो ये भी माना जाता है कि आपके यहाँ पर धन हानि हो सकती है। आपको चीज़ों के बारे में सोच समझकर ही निर्णय लेना चाहिए। आप समझ सकते हैं, शत्रु की तरफ से भी आपको सतर्क रहना होगा, नहीं तो ये हो सकता है कि शत्रु आपको नुकसान पहुंचाए। नंबर फोर, बुरी किस्मत को दूर करता है chipkali ki poonch katna। दोस्तों, दक्षिण चीन के अंदर यह माना जाता है कि यदि छिपकली की पूंछ कट जाती है तो ये बुरी किस्मत को दूर करता है। मतलब यही है कि बुरी किस्मत अब आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। जल्दी ही आपके दिन बदलने वाले हैं और आपको इसको लेकर खुश हो जाना चाहिए। अब आपके दिन समाप्त हो चुके हैं। नंबर फाइव, जल्दी धन मिलने का संकेत। हांगकांग में यह माना जाता है कि यदि छिपकली की पूंछ कट चुकी है तो ये जल्दी ही आपको धन मिलने के बारे में संकेत देता है, इसलिए आपको खुश हो जाना चाहिए। यदि आपका कोई बिजनेस चल रहा है तो उसके अंदर आपको अच्छी खबर मिल सकती है।
या फिर आपको कहीं से धन मिल सकता है। नंबर सिक्स, chipkali ki poonch katne को भी माना जाता है बुरा। ऐसा नहीं है कि छिपकली की पूंछ कटने को सिर्फ अच्छा ही माना जाता है। कुछ जगहों पर छिपकली की पूंछ कटने को बुरा भी माना जाता है। इस संबंध में हम दो प्रमुख मान्यताओं के बारे में बात करते हैं। उत्तरी चीन में छिपकली को बुरी किस्मत का प्रतीक माना जाता है। छिपकली की पूंछ कटने का मतलब है कि आपको जल्द ही कोई बुरी खबर मिल सकती है। वहीं यदि हम ताइवान की बात करें तो वहां पर यह माना जाता है कि यदि छिपकली की पूंछ कट जाती है तो किसी की मौत का संकेत हो सकता है। जल्दी बीमारी आने का संकेत भी छिपकली की पूंछ कटने को माना जाता है। अफ्रीका के अंदर कुछ लोग इस धारणा में विश्वास करते हैं कि छिपकली की पूंछ कटना मतलब परिवार के अंदर जल्दी ही कोई ना कोई बीमारी प्रवेश कर सकती है। और छिपकली की पूंछ के बारे में ये भी कहा जाता है कि यह परिवार के अंदर कलह होने या फिर अशांति होने के बारे में संकेत देती है, इसलिए आपको सावधान रहने की जरूरत हो सकती है। छिपकली की पूंछ कटने को लेकर अलग-अलग धारणाएं मौजूद हैं और ये दुनिया भर के अंदर अलग-अलग हो सकती है। यह निर्भर करता है कि आप किन चीज़ों के ऊपर भरोसा करते हैं। यहाँ पर हमने भारत के बारे में भी कुछ धारणाओं को बताया। यदि आप भारतीय हैं तो आपको उन धारणाओं के ऊपर गौर करना चाहिए।